नमस्य मैं हूँ सचिन गोयल और लोग कल्यान के लिए चलाय जा रहे इस कारेकरम मैं आपका स्वागत करता हूँ एक दिन मैं अपने रिलेटवी से मिलने गया वो बैट पर लेटे हुए थे उमर यही कोई 40-45 की उमर होगी मैंने उनसे पूछा कि क्या हुआ है तो लड़कड़ा की जवान में बोले कि बीपी बहुत ज़्यादा हाई है डॉक्टर को भी सुबह दिखा दिया गोली भी ले लिये लेकिन अभी तक कोई आराम नहीं आया और बहुत उनकी आलत खराब थी और उन्होंने ये का कि अब रात उने वाली है डर बहुत लग रहा है पता नहीं रात को क्या होगा तो मैंने उनसे का बस इतनी इसी बात है आप जरा चिम्टी मंगाईए बोले क्या मैंने का चिम्टी जो कपड़े सुकाते हैं वो चिम्टी जरा मंगाईए तुमने बाएं हाथ की बीच की उगली में इस तरह से लगा के चोड़ दी और फिर दूसरी चिम्टी लिए और उसको मैंने उनके जो चोटी उगली होती है, सबसे चोटी उगली है канал की उस उगली में लगा के उसको चोड़ दिया फिर उनके दाएं हाथ की बीच की उंगली में भी एक चिम्टी लगा दी और जो सबसे चोटी उंगली होती है उसमें भी एक चिम्टी लगा के छोड़ दी फिर मैंने उनसे कहा कि अब आ प्लेटे रही है और जब अनीजी लगे तब इनको हटाने के लिए बोल देना पांच मिनट बाद ही उनने कहा कि मुझे बहुत ही अनीजी लग रहा है आप इसको हटा दो मैंने उनकी सारी चिम्टी हाथ में से हटा दी और फिर बीपी हाथ मात नापा उनका बीपी बिल्कुल नॉर्मल था वोटके बैट दे और खंसने लगे ये कैसे हो गया मैंनका ये तो बहुत एक्यूप्रेशर की एक बहुत ही एक्यूप्रेशर का बहुत ही अच्छा ही इलाज है और बहुत ही आसान है कोई भी कभी भी कर सकता है तो दोस्तों इस तरह से acupressure का ये इलाज high BP के लिए बहुत ज़्यादा और instantly effective है ये life saving treatment है आप इसको use कीजिए रोजाना इसको कर सकते हैं इससे BP normal रहने लग जाता है ऐसे ही acupressure tips, health tips और health facts देखते रहने के लिए आज ही मुझे subscribe कीजिए झाल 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 झाल